हेलो फ्रेंड्स, मैं सी ए मोहित पुनेठा आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Tax Gupshup में। आपने थंबनेल बिल्कुल सही देखा है, इस आ, पूरे चेंजेस को हम डिटेल में समझेंगे, राइट। तो पूरे एंड तक जो है हमें बने रहना है और सारे एस्पेक्ट को वन बाय वन कवर करके चलना है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम मूव करते हैं स्क्रीन पर।
Forty ninth G S T council meeting में काफ़ी सारी ऐसी बातें करी गई हैं जिससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है टैक्स पेयर को। तो इसको हमने वन बाय वन जो है कवर करके चले हैं, जहाँ पे ये जो अठारह फरवरी दो हज़ार तेईस को जो छः बज के पच्चीस मिनट पे हमारे पास Press Release इशू जो हुई है forty nine G S T council meeting की, उसमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स हैं, राइट। काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट एस एस सी को प्रोवाइड करे, जिसको जिसके रिगार्डिंग हमने रेवोकेशन का पिछली वीडियोस में डिस्कस भी किया कि इस तरीके से रेवोकेशन का बेनिफिट जो है मिल जाएगा। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ इसको जो है चैनल पे जाके देख सकते हैं, राइट। अब हम बात करेंगे कि किस तरीके से और क्या क्या बेनिफिट इसमें दिए गए हैं। तो अब हम देखेंगे कि बेनिफिट असेसमेंट ऑर्डर इसमें विड्रॉ कर दिया जाएगा। कौन सा वाला assessment order? Best judgement assessment order को जो है विड्रॉ कर दिया जाएगा, डीम्ड withdrawl हो जाएगा। कब withdrawl हो जाएगा इसको समझते हैं। जो इसमें प्रस्ताव रखा गया था कि अगर टाइम से रिटर्न फाइल नहीं होती थ्री बी तो बेस्ट जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर के हिसाब से जो है डिमांड निकाल दी जाएगी, राइट। और वो डिमांड जो है विद Interest जो अकॉर्डिंगली एंड Late fees जो है वो पे करनी पड़ेगी, राइट। उसके लिए जो है यहाँ पे अमेंडमेंट करनी गई है। अब फर्दर अमेंडमेंट सेक्शन बासठ में क्या करी गई है, to extend the timelines, to extend the timelines one time amnesty. इसमें वन टाइम एमनेस्टी स्कीम के थ्रू जो है अमेंडमेंट करी जाएगी सेक्शन बासठ में, और उसमें क्या बात करी जाएगी, as per subsection two of section sixty-two, best judgment assessment order is deemed to be withdrawal if, कब withdrawal कब जाएगा, अगर वो रिटर्न जो है तीस दिन के अंदर जो है फाइल करी जाएगी। रिटर्न जो है तीस दिन में फाइल कर दी तो बेस्ट जजमेंट असेसमेंट ऑर्डर में जो डिमांड होगी वो विड्रॉ कर ली जाएगी। Council recommend to amend section sixty-two, इसके अकॉर्डिंग जो है सेक्शन बासठ में भी अमेंडमेंट करी जाएगी as to increase the time period for filing of return for enabling the deem withdrawal for the best judgement assessment order, जो कि अभी तीस दिन है उसको साठ दिन में चेंज कर दिया जाएगा, उस टाइम को लिमिट को बढ़ाकर साठ दिन में, और फर्दर उस साठ दिन को भी फर्दर जो है अनदर सिक्सटी डेज, मतलब मैक्सिमम तीस दिन से जो है वो बढ़कर साठ, और साठ से भी वो अगर सब्जेक्ट टू सर्टेन कंडीशन जो है वो साठ को भी बढ़ाकर फर्दर साठ और हो सकती है, मतलब टोटल वन ट्वेंटी डेज जो है तक की uh, जो है यहाँ पे टाइम पीरियड मिल मिल जाएगा, राइट। अब इसमें फर्दर कहा गया है council also recommended to provide amnesty scheme for the conditional deemed withdrawal of the assessment order in the past cases. जो पुराने केसेस हैं उसके लिए एमनेस्टी स्कीम का बेनिफिट दे दिया, जहां पे where concern return could not be filed within thirty days. जहां पे पहले क्या टाइम पीरियड था थर्टी डेज का, तो थर्टी डेज में जो सी रिटर्न नहीं फाइल हुई पिछली, वहां पे क्या कर दिया, अब एमनेस्टी स्कीम का बेनिफिट जो है मिल जाएगा। और एमनेस्टी स्कीम के बेनिफिट से क्या होगा, इसका इस पे जो है एमनेस्टी स्कीम का की वजह से डीम्ड withdrawl, जो पिछली बेस्ट जजमेंट असेसमेंट हुई थी उसमें डीम्ड withdrawl हो जाएगा, और उस उसके उससे क्या बेनिफिट रहेगा, जो Interest, Late fees, ये सारी चीज irrespective of whether appeal has been filed or not against such assessment order. क्योंकि अगर एस एस सी ने रिटर्न फाइल कर दी है तो अपनी लाइबिलिटी सब सारी डिस्चार्ज कर दी है, तो उस केस में जो है इसका वो बेनिफिट ले पाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा जो है कहीं ना कहीं एस एस सी के लिए फायदेमंद रहेगी। ये इस forty nine G S T council meeting में जो सी एमनेस्टी स्कीम्स दी गई हैं, और जो बेनिफिट्स हैं उसको भी हम सेपरेट सेपरेट पार्ट में डिस्कस कर रहे हैं, तो प्लीज आप जो है जो इसके अलग जो नेक्स्ट पार्ट्स हैं उसको भी रेफर कीजिए, और प्रीवियस पार्ट में जो हमने कवर किया है प्लीज उसको भी रेफर कीजिए, ताकि उनचास GST काउंसिल में जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसको मेनली हम हाईलाइट कर रहे हैं, ताकि वो मिस आउट ना हो, ताकि हमारा या फिर हमारे क्लाइंट का बिल्कुल भी नुकसान ना हो।
होप आपकी ये डिस्कशन आपको पूरी जो है क्लियर हुई होगी। अगर फिर भी इसमें कोई डाउट रहता है तो आप प्लीज़ अपनी क्वेरी कमेंट बॉक्स पे मेंशन कीजिएगा, और आप मेल भी कर सकते हैं tax Gupshup at the rate Gmail dot com पे आप अपनी क्वेरी मेल कर सकते हैं। आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह की सिमिलर वीडियोज़ जो है हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं, राइट। तो आज की इस डिस्कशन को यहीं क्लोज करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टिल then bye bye, जय हिंद, जय भारत।